दोस्तो सब्सक्राइब करें क्ल्टी मंत्रा चाइनल को और बेल ऐइकन दुबाना मत बुले ताकि आपु देख सके हमारे चैनल की कॵ्ल्टी वीडियो सबसे पहले नमस्कार दोस्तों सौङते हैं आपका quality mantra में दोस्तों आज हम इस यूड़े में बात करने जा रहे हैं hair sprays के बारे में देकि hair spray ऐसी चीज होती है जो कि आपके बालों में hardness प्रवाइड करती है जो कि आपके बालों को hold करके रखती है और market में बहुत सारी hair sprays हैं जिने में से ये जो hair sprays है वो best selling है ज़्यादा बिखती है तो आज हम आप वीडियो में comparison करने जा रहे हैं hair sprays का और choose करेंगे कौन से hairspray आपके लिए best है चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस वीडियो को इस वीडियो में हमने comparison किया है दो best selling hair sprays का एक हमारे पास यह gets buy की super hard hairspray और एक है यह सिमको की shift hairspray यह दोनों जो hairspray हैं वो मैंने खुद यूज़ करी गई हैं यह जो shift hairspray है वो मैंने यूज़ किया है one month और यह जो gets buy की hairspray है वो मैंने दो weeks यूज़ किया है इस वीडियो में मैं अपना experience आप लोगों से share करने जा रहा हूँ तो यह जो shift की hairspray है यह मुझे basically यह gets buy की hairspray से ज्यादा बहतर लेगी basically फर्क है कि इसमें जो holding power होती है वो आपको ज्यादा अच्छी मिल जाती है means आपके बालों को काफी अच्छे से hold करके रखती है देखिए hold तो यह भी करेगी यह जो super hard hairspray है यह भी आपको बालों को काफी अच्छे से hold करेगी लेकिन यह जो simco की hairspray है वो काफी अच्छे से hold करते है means अगर आप कहीं बाहर जा रहे हो तो यह हवा चल रही है जहां ऐसे हिल रहे हो जो पाटी में नाच रहे हो तो फिर आपके बाल नहीं हीलेंगे means वह जो हिफ्ट hairspray है वो जादा अच्छे से आपके बालों को hold करके रखती है तो दूसरे जो मुझे इसका benefit लग जाती है means जब अब लगा रहे होगे तभी आपको smell देखने को मिलेगी फिर जैसे आप इसे लगाने के बाद time हो जाता है तो फिर इसकी smell जो गयप हो जाती है means काफी short period के लिए smell लिए इसकी देखने को मिलती है दूस्तों वैसे तो जो gets by की products हैं वो काफी अच्छे माने ज जोस्तों वो उसकी भी holding capacity काफी अच्छी होती है लेकिन वो नॉर्मरी नहीं recommend होती है क्योंकि उसका कुछ side effect भी देखने को मिल सकता है और एक उसका price भी काफी high होता है दो दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं कि price की और quantity की इनकी जो quantity होती है वो होती है 250 ml दोनों spray की quantity same होती ह लेकिन price की terms में यह जो सिमको की shift hairspray हो थोड़ी से महींगी होती है इसका price गैट्सबाय की hairspray है इसका price होता है 200 रुपीस और यह जो सिमको की hairspray हो फोड़ी से महींगी होती है दोस्तों मैं hairspray की और बात करूँ तो काफी सारे bands की hairspray में देखने को मिलती है लेकिन बात प्राइस का प्राइस काफी हाई रखा गया है तो अगर आप कहीं बजेट ओरेंटेटेट इस ब्रेकों डूंड रहे हो तो उसकेस में यह सिंपको के लिए बैस रहेगी काफी अच्छे से आपके बालों को खूल करके रखती है तो अगर आप इसे हैर स्परे को खृड़ना च पर अक्सर इस तरह के जिस और वीडियो के साथ, तो तक के लिए, जै हिंद!